आज हम बात करने जा रहे हैं centre of mass की, ठीक है। बहुत टेक्निकल टॉपिक तो नहीं है, लेकिन हाँ टेक्निकल है, पहले समझने की कोशिश करिएगा। Centre of mass का मतलब क्या होता है? नाम से लग रहा है कि centre of mass is a point in a body where the whole of the its mass is assumed to be concentrated. जरा समझिएगा, ये माना जाता है कि उस बॉडी का मास वहां पर कॉन्सेंट्रेट होता है, ये माना जाता है, होता नहीं है। समझ आ रही बात नहीं आ रही है? उसका रीज़न क्या है भाई, ऐसा क्यों माना जाता है, उसका मानने का कारण क्या है, जरा कारण बताना पड़ेगा आपको हमें। देखिए ध्यान से, देखिए आपने जितने भी लॉज ऑफ मोशन पढ़े, उस लॉज ऑफ मोशन में एक खास बात आपने ध्यान अगर नोटिस की हो, या आपको शायद बताया हो ना बताया हमको नहीं मालूम, laws of motion single particle system के लिए लागू होता है। किसके लिए? सिंगल पार्टिकल सिस्टम के लिए लॉज ऑफ मोशन लागू होता है। जहां पर ग्रुप ऑफ सिस्टम होता है, ग्रुप ऑफ पार्टिकल्स होता है, जिसको कि सिस्टम ऑफ पार्टिकल्स कहते हैं, वहां पर लॉज ऑफ मोशन लागू नहीं होता। समझ आ रही बात नहीं आ रही है? एक पार्टिकल, एक बॉडी है, उसमें बहुत सारे पार्टिकल्स हैं, वो बॉडी मूव कर रही है, तो वहां पर लॉज ऑफ मोशन नहीं लगेगा। अब प्रॉब्लम ये आती है कि भाई सिंगल पार्टिकल सिस्टम कैसे ले जाएं। अब मान लिया हम एक बॉडी हैं, हम चल रहे हैं, तो लॉज ऑफ मोशन हम पे लागू होना चाहिए। समझ में आ रही हम बोल क्या रहे हैं, वो ध्यान से समझिएगा। Centre of mass को बताया जाता है कि centre of mass is the point where whole of the mass of the body is assumed to be concentrated. ये माना जाता है, माना जाता है, हम कैसे माने जाता है समझिएगा। हम मान लिया सिक्सटी के जी के हैं, जो कि हैं, सही मैं बता रहा हूँ। अब हमारा जो पूरा के पूरी बॉडी का मास है, खोपड़ी का अलग है, सीने का अलग है, कमर का अलग है, पैर का अलग है, इनको अलग अलग तौलिए तो अलग अलग मास होगा। लेकिन हमारे पूरी बॉडी का जो मास होता है, एक ह्यूमन बॉडी का, जो नॉर्मल ह्यूमन बॉडी का, वो कहाँ पे काम करता है? हमारी नाभि में काम करता है। हमारी जो नाभि होती है, जिसको इंग्लिश में जो भी कहते हो हम नहीं जानते, वहाँ पे काम करता है। अब बताइए, अगर मेरा ये नाभि का पार्ट आप काट लीजिए और काट करके तौलिए जा करके चक्की पे, तो क्या सिक्सटी के जी का आएगा? तो इसका मतलब ये सिक्सटी के जी नहीं है भाई, हमारी पूरी बॉडी का मास यहाँ पर कॉन्सेंट्रेट माना जाता है। हमने कैसे निकाला भाई ये? हमने इसका एक एक्सपेरिमेंट किया, जरा समझिएगा। हमारे पास मान लीजिए एक बॉडी है, पतली सी बॉडी ली है, बड़ी ढूंढनी पड़ती, चलिए एक ढूंढ लेते हैं बॉडी, नहीं यही काम चल जाएगी। ये एक बॉडी है, मान लेते हैं ये बॉडी दस पार्टिकल से मिलकर के बनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, पाँच मान लेते हैं, पांच पार्टिकल से मिलकर के बनी है।
तो हमें मान लेते हैं कि बॉडी अगर ऐसे रखी हुई है तो पांचों पार्टिकल नीचे गिर जाएंगे because of the gravitational force, ठीक है। तो इसको कैसे रोका जाए भाई? इसको रोकने के लिए हमने क्या किया, जो पांच पार्टिकल्स हैं उन पांचों पार्टिकल्स को ऐसे उंगली लगाई और ऊपर की ओर ऐसे रोक दिया। तो हमने, अगर मैं मान लूं कि वो पांचों पार्टिकल का जो वेट था वो वन के जी वेट था या वन न्यूटन था, तो कुल वेट नीचे की तरफ कितना काम कर रहा था, फाइव न्यूटन का। तो मैंने अपनी पांच उंगलियां ली, उन पांचों पार्टिकल्स पे ऐसे पांच न्यूटन, एक न्यूटन, दो न्यूटन, पांचों पे लगा करके ऐसे इसको रोक दिया। एक तो ये तरीका हमारा था। फिर हमने क्या किया, हमने इस एक ऐसा पॉइंट ढूंढने की कोशिश की जहां पर इस बॉडी का पूरा वेट एक्ट करता था। मैंने इसको एक सेंटर पे फिर जाके ऐसे रोका, अब वो हवा की वजह नहीं रुक रही है, ये रुक गई। हमने पांच पार्टिकल रोकने के लिए पांच उंगलियां नहीं लगाई, हमने एक पॉइंट पे एक उंगली जाकर के रोक दी और पांचों को रोक दिया। फोर्स कितना लगाया, पांच न्यूटन का। इसका मतलब क्या हुआ भाई, क्यों रुक गई ये? ये तो पांच पार्टिकल थे। तो ये मान लेते हैं कि पांचों पार्टिकल्स का मास, जब फोर्स की बात करोगे तो वही वेट हो जाएगा, वो मास यहां पर काम कर रहा था, उसी पॉइंट को हमने रोक दिया, वो पांचों पार्टिकल रुक गए। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? जब मैं बात centre of mass की करूंगा तो उन पांचों का कंबाइंड मास की बात करूंगा। ये बात समझ में आई? अच्छा, तो ये रिक्वायरमेंट मेरी समझ में आ गई centre of mass की क्या होगी। तो जब हम सिंगल पार्टिकल में motion of laws of motion नहीं लगा पाएंगे, हमारी बॉडी चल रही है मान लिया, हम अपनी बॉडी के मोशन पे न्यूटन्स लॉ लगाना चाहते हैं और हमारी साइंस कहती है कि भाई ये न्यूटन्स लॉ नहीं लगा सकते आप, क्योंकि आप सिंगल बॉडी सिस्टम नहीं है, आपकी खोपड़ी है, आपकी कमर है, आपका सीना है, आपका हाथ पैर सब अलग अलग हैं। तो हमने क्या कहा भाई, हम सिंगल पार्टिकल मान लेते हैं अपने आप को, हमारा पूरा का पूरा मास हमारे नाभि पे काम करता है, ये सिंगल पार्टिकल है, और हम पूरा सिस्टम जो मान चलेंगे कि ये मैं हूं, ये मेरा सेंटर है, तो ये centre of mass होता है। समझ में आ गई बात कि जब हम बात करेंगे आपकी बॉडी के मोशन की तो हम बात करेंगे आपके centre of mass के मोशन की। आप मतलब सिंगल बॉडी, सिंगल बॉडी मतलब आपका centre of mass, ठीक है। तो centre of mass is not the point जहां पर पूरा मास एक्चुअल में एक्ट करता है, is assume to be concentrated. यानी अगर ये मान लिया दस किलो की थी, अगर उस दस किलो के जो दस आदमी बैठे हुए थे, अगर उन्हीं के वो अपनी जेब में एक एक किलो कोई सामान रख लें तो वो बीस किलो हो जाएगा, लेकिन centre of mass फिर भी वहीं पे काम करेगा, उसका मास हो जाएगा ट्वेंटी के जी। सही कह रहा हूं नहीं कह रहा हूं? तो ये centre of mass होता है। अब लिखिए centre of mass of two particle system, centre of mass of two particle system. Centre of mass की डेफिनेशन लिख लीजिएगा कि centre of mass is a point in the body where whole of its mass is assumed to be concentrated. ये माना जाता है कि वहां पर उसका पूरा मास कंसंट्रेट होता है।
अब मैं बात करने जा रहा हूं centre of mass of two particle system. देखिए अभी मैं बात कर रहा था, मान लिया ये एक बॉडी है, इसको मैं रोटेट करा दूं, ऐसे मैं इसको रोटेट कर रहा हूं, ऐसे रोटेट करा रहा हूं। अब हो ये रहा है कि इसका ये वाला पार्ट आगे जा रहा है और ये वाला पार्ट पीछे जा रहा है, तो हम किसके मोशन की बात करें भाई? हम इस पार्टिकल के मोशन लें या इस पार्टिकल का मोशन लें या इस पार्टिकल का लें या इस पार्टिकल का लें। तो हम इन चारों पार्टिकल का नहीं लेते हैं, हम इसके centre of mass का मोशन के बारे में बात करते हैं। जब मैं बात करूंगा मोशन ऑफ द पार्टिकल तो हम किसकी बात करेंगे? Centre of mass की बात करेंगे, ठीक है। अब लिखिए centre of mass of two particle system. देखो दो पार्टिकल सिस्टम का centre of mass कैसे निकाला जाता है, जरा सावधान। इसके कई तरीके हैं, अलग-अलग बुक में अलग-अलग तरीका लिखा होता है, जरा समझिएगा। मान लेते हैं कि ये दो पार्टिकल्स हैं, इस पार्टिकल का मास m1 है, इस पार्टिकल का मास m2 है। एक खास बात, centre of mass of two particle system हमेशा उन दोनों मास को मिलाने वाली लाइन के कहीं बीच में ही होगा। ये ध्यान रखिए, ऐसा नहीं है कि आप इन दोनों को मिला देंगे और centre of mass बाहर लाई करेगा ना, उसके बीच में कहीं लाई करेगा। अब देखो, अब हमने कहा सपोज इसका centre of mass कहीं यहां पर काम करता है, इस पॉइंट को हमने मान लिया जी, centre of mass है। अब इसकी पोजीशन निकालनी है हमको, तो पहले तो ये m1 पार्टिकल कहां पर रखा है इसकी पोजीशन निकालें, फिर m2 पार्टिकल कहां रखा है इसकी पोजीशन निकालें। किसी पार्टिकल की पोजीशन निकालने का मेथड क्या होता है बताइए? किसी पार्टिकल की पोजीशन निकालने का मेथड क्या होता है? थोड़ा तेज बोलिए, आपकी आवाज बहुत धीमे है। हाँ, मैं एक रेफरेंस पॉइंट मान लेता हूं। अब वो रेफरेंस पॉइंट, सबसे सस्ती बात तो यह है कि इन दोनों पार्टिकल में से ही एक पार्टिकल को रेफरेंस पॉइंट मान लीजिए, ओरिजिन मान लो। लेकिन वो अगर हम बताएंगे तो बुकिश लैंग्वेज से डिफरेंट हो जाएंगे, तो आपको समझ में कम आएगा। ठीक है, अभी हम दूसरा मेथड बता देंगे फिलहाल। तो मैं क्या करता हूं, टू डायमेंशनल सिस्टम लेता हूं और मैं ये ओरिजिन मान लेता हूं, और मैं मानता हूं कि m1 का जो पोजीशन वेक्टर है वो r1 है और m2 का जो पोजीशन वेक्टर है वो r2 है, और centre of mass का पोजीशन वेक्टर निकालना है, मैंने उसको आरसीएम निकाल लिया। अभी मैं कह रहा था कि जो दो पार्टिकल, दो ये पांच बंदे इस पे बैठे हुए थे, ये पांच पार्टिकल इसके ऊपर थे, हम पांचों को ऐसे अपनी पांच उंगली से रोके थे, जैसे कृष्ण जी ने रोक लिया था उसको, वो क्या रोका था गोवर्धन पर्वत को, ऐसे मैंने इसको रोक लिया है। तो जो एक्शन हम पांचों पे करेंगे same action will be on the centre of mass. तो अगर मैं मोमेंट निकालता हूं, moment of centre of mass, तो moment of centre of mass यानी moment of this particle plus moment of this particle is equal to moment of centre of mass. Velocity of this particle plus velocity of this particle is equal to velocity of centre of mass. यानी सभी के साथ जो कंबाइंड इफेक्ट होगा, कंबाइंड इफेक्ट की बात कर रहा हूं, जरा समझिएगा। अगर दो पार्टिकल पे आप फोर्स लगाते हो वन न्यूटन वन न्यूटन, तो रिजल्टेंट फोर्स कितना हो गया, दो न्यूटन। वो कहां पर ऐड करेगा, centre of mass की। तो अगर मैं centre of mass का मोमेंट निकालता हूं तो हमने क्या कहा, moment of this mass plus moment of this mass is equal to moment of centre of mass. समझ में आ रही बात मैं क्या कह रहा हूं? मोमेंट निकालने का तरीका क्या होता है, जब आप फोर्स का मोमेंट निकालते थे तो एफ इंटू आर लिखते थे। जब आप लीनियर मोमेंट का मोमेंट निकालते थे तो लीनियर मोमेंट इंटू आर करते थे। तो आप कहेंगे moment of centre of mass is equal to moment of centre of mass is equal to moment of M one, moment of M one plus moment of M two, M two. Moment का फार्मूला क्या होता है, मास इंटू डिस्टेंस। अब बताइए centre of mass का पूरा, centre of mass जो है उसका पूरा मास कितना होगा, M one plus M two. तो इसका मास हो गया M one plus M two और ये centre of mass C M हो गया, इसकी distance is equal to M one का मोमेंट कितना हो गया, M one into R one plus M two का कितना हो गया, M two into R two. तो आर सी एम कितना होगा, M one R one plus M two R two upon M one plus M two. ये centre of mass की पोजीशन है when two particle system we are taking. समझ में आई बात? स-, अच्छा, फिर लिखिए एक, एक और बात मैं बताता हूं, इसको नोट करिए पहले आप।
Provide the foundations, foundations and the
इसका डेरिवेशन भी होता है लेकिन उसकी जरूरत आपको नहीं, इसलिए हमने नहीं बताया है।
democratic structure
ये विजिबल है what I have written. अच्छा,
are country
बहुत छोटा सा चैप्टर है लेकिन धमाकेदार चैप्टर है। इसका लॉजिक समझ आया, centre of mass की जरूरत क्या है। हमारी बॉडी के ऊपर न्यूटन्स लॉ नहीं लग रहा, लग पा रहा है, बेचारे न्यूटन परेशान थे, तो हमने एक उसका तोड़ निकाल लिया कि हमारी बॉडी का पूरा मास जहां एक्ट कर रहा है उसको सिंगल पार्टिकल मान लो और पूरे न्यूटन्स लॉ लगा दो। क्यों न्यूटन साहब कहेंगे भाई सिंगल पार्टिकल के लिए लागू हो रहा है, इतना हमने नियम बनाया तो लागू कहाँ करें। तो हमने centre of mass की खोज की। खोज क्या की, centre of mass तो होता ही है, उसको बताया हमने। हो गया। एक बढ़िया सी बात आपको मैं बताता हूँ, जरा सुनिएगा, नया नाम है, आपको फिलहाल उस नाम से मतलब नहीं है, लेकिन हो सकता है रास्ते में जब पढ़ाई लिखाई से आगे बढ़े वो नाम रास्ते में मिले। एक वेरिग्नन साहब हुआ करते थे, वेरिग्नन, क्या नाम लिख रहा हूं मैं, वेरिग्नन। एक वेरिग्नन साहब हुआ करते थे, ये बहुत बड़े मैथमेटिशियन थे, फिजिशियन थे, फिजिशियन डॉक्टर नहीं होता, Physics के साइंटिस्ट थे। उनका कहना था, जरा समझिए मैं क्या कह रहा हूं। उन्होंने कहा अगर किसी पार्टिकल पर बहुत सारे फोर्सेस लग रहे होंगे तो सिंपल सी बात है उन फोर्सेस का एक रिजल्टेंट होगा, होगा कि नहीं होगा। आपने देखा होगा फिल्मों में हीरो को पकड़ने के लिए बहुत सारे डकैत जाते हैं, घोड़े से जाते हैं टक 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 करते करते, और वो डकैत क्या करते हैं, दूर से ऐसे ऐसे अपनी भी रस्सियां फेंक देते हैं, उसके गले में हीरो पड़ जाती हैं और दस घोड़े दौड़ते हैं। तो क्या वो हीरो दस डायरेक्शन में जाता है? हीरो किसी एक डायरेक्शन में जाता है। किधर जाता है? जिधर रिजल्टेंट काम कर रहा होता है, ठीक है। वो खैर कोई रिएक्शन नहीं करता, अपना चला जाता है। वो रास्ते में पेड़ आता है, पेड़ से लड़ता है, फिर उसके खून निकलता है, फिर देखता है अरे दादा खून, तब उसको याद आता है मैं हीरो, वो फिर सभी घोड़े के मार देता है। वो बात की बात है। तो अगर किसी बॉडी पे बहुत सारे फोर्सेस लग रहे होंगे तो उसका रिजल्टेंट होगा, सही कह रहा हूं। तो वेरिग्नन साहब ने कहा, जरा सुनिए, उन्होंने कहा सभी फोर्सेस का अगर मैं मोमेंट निकालूं, सभी फोर्सेस का मैं मोमेंट निकालूं, मोमेंट बोले तो फोर्स इनटू डिस्टेंस, तो वो मोमेंट उसके रिजल्टेंट के मोमेंट के बराबर होता है। अब बताओ वो हल्का फुल्का रूल यहां लग रहा नहीं लग रहा? मैंने मास का मोमेंट निकाला, मैं इन, अगर, अगर इनको फोर्स मान लेता तो इन दोनों मासेस का मोमेंट is equal to उनका जो रिजल्टिंग मास है, जो centre of mass पे एक्ट कर रहा है, उसके मोमेंट के बराबर आ रहा है नहीं आ रहा है। तो ये वेरिग्नन थ्योरम थी, हल्की फुल्की वो कॉन्सेप्ट यहाँ पर लग रहा है, ठीक है। ये किसी रास्ते में किसी Physics के कॉन्सेप्ट में आपको मिल सकता है, कहाँ मिलेगा मुझे नहीं मालूम। पहले ये कुछ स्टेट बोर्ड्स में चलती थी बुक्स, डायनामिक्स एंड स्टैटिक्स, वहाँ पर ये थ्योरम हुआ करती थी। अब लिखिए centre of mass of n particle system या centre of mass of the system of n particles,
Zero.
centre of mass of the system of n particles. देखिए ध्यान से, मैंने कहा सपोज एक सिस्टम है, वो एन पार्टिकल्स से मिलकर के बना है। ये पार्टिकल्स हैं, ये एक पार्टिकल है, ये दूसरा पार्टिकल है, ये तीसरा पार्टिकल है, चौथा पार्टिकल है, ऐसे बहुत सारे, ये एंथ पार्टिकल है यहाँ कहीं। तो मैंने ये सिस्टम मान लिया, इस पार्टिकल का मास एम वन है, इस पार्टिकल का मास एम टू है, इसका एम थ्री है, इसका एम फोर है, इसका मैंने एम एन मान लिया। अब चूंकि इसकी लोकेशन देनी पड़ेगी तो मैंने इसकी लोकेशन बनाने के लिए मैंने इसका position vector R one, R two, R three मान लिया। ये एम एन को यहाँ मान लीजिएगा, ये हमने आर वन मान लिया, ये हमने are to मान लिया, ये हमने आर थ्री मान लिया, ये हमने आर फोर मान लिया, और ये एम एन था तो मैंने इसको आर एन मान लिया। अब सिंपल सी बात है, ये एक सिस्टम है, आप चाहो तो इसको बॉडी बना, बना सकते हो। ये एन पार्टिकल्स है, पूरी, पूरा एक बॉडी है। और हमने माना कि सपोज ये इसका centre of mass है, मैं मान लेता हूं ये इसका centre of mass है और इसकी position vector R C M है, C M indicate for centre of mass. तो अब क्या करें, जैसे अभी रूल हमने बताया था, तो आर सी एम यहां क्या निकलेगा, सिंपल उसी नियम से लगा दो, R C M is equal to M one R one plus M two R two up to so on plus M N R N upon M one plus M two up to M N. अब मैं इसको सिग्मा, अब मैं जरा लिखने जा रहा हूं M I R I upon sigma M I. I की वैल्यू कहां से कहां तक है, तो यहां लिखते हैं I varying from one to N, यहां I varying from one to N. तो ये आपका centre of mass का फार्मूला हो गया। समझ में आई बात, नहीं आई? ये वो आपका ओरिजिन है, मैंने फिलहाल इसको एक्सिस मान लिया है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। ये आपका centre of mass की पोजीशन है, डिराइव नहीं करना है। ये जो आर सी दूरी आपने ली है, एक्चुअली में आपने ओरिजिन से दूरी ली है, ये आर सी एम लिया है आपने। डायग्राम विजिबल है ना? हाँ, नोट कर लीजिएगा तब बताइएगा। देखो तुम्हारे हिसाब से हमने एम आई आर आई लिख दिया इस बार, ओके।
अगर मैं सिग्मा एम आई की बात करूं, what is this? It is whole mass of the body. तो हम चाहें इसको थोड़ा बढ़ा सकते हैं, sigma R I varying from 1 to N sigma M I R I upon ये total mass of the body हम लिख सकते हैं आर सी एम को। यहां लिख देंगे where sigma M I is equal to capital M, total mass of the body. Body के बारे में बात कर रहा हूं, total mass of the body. आपने centre of mass की दूरी कहां से ली है? ओरिजिन से, है ना। अब बताइए, अगर मैं ओरिजिन को, इस ओरिजिन को जहां से डिस्टेंस ले रहे थे वो मैं centre of mass पे ही पहुंच जाऊं, यहीं से डिस्टेंस ले लूं तो क्या चलेगा? तो एक स्पेशल केस लिखिए, एक ये नोट कर लिया, नोटेड डाउन। अच्छा, जरा एक नोट लिखिए, if origin is shifted to centre of mass, इसको एक क्वेश्चन नंबर 1 डाल दीजिए फिलहाल। एक नोट लिखिएगा, कुछ हम बताना भी चाहते हैं। If origin is shifted to centre of mass, यानी कि अब मैं जो डिस्टेंस मेजर करने जा रहा हूं वो centre of mass से करने जा रहा हूं। देखिए ध्यान रखिएगा, जब न्यूमेरिकल आएगा तो आप ओरिजिन को कृपया इस प्रकार से मत मानिएगा, उसी सिस्टम में से किसी पार्टिकल को मान लीजिएगा, वहीं से डिस्टेंस मेजर करना शुरू कर दीजिएगा, तो थोड़ा सा इजी पड़ जाएगा। अभी हम न्यूमेरिकल की बात करेंगे। देखो, अगर ओरिजिन centre of mass से मेजर कर रहे हो, आप पहुंच गए centre of mass पे, और आरसीएम होती है ओरिजिन से centre of mass की दूरी। RCM is the distance of centre of mass from origin, और origin is already on the centre of mass, तो what will be RCM? तो आरसीएम जीरो हो जाएगा। अच्छा, तो बाई क्वेश्चन 1, अगर मैं क्वेश्चन 1 की बात करूं तो sigma M I R I I varying from 1 to N zero होगा कि नहीं होगा? हाँ, जरा बैक गियर लगाइए और चलिए पैरेलल एक्सिस थ्योरम में, वहां पर आईसीएम, ऐसे मैंने एक centre of mass से हमने पास कराई थी एक्सिस, उसमें एक जगह सिग्मा एम आर आया था, उसको मैं जीरो लिखा था, याद है? क्योंकि मैंने क्या, मैंने जो दूरी ली थी स्मॉल are, वो कहां से ली थी? वो centre of mass से ली थी ना। तो centre of mass से ही आप डिस्टेंस मेजर करते हो, तो centre of mass से डिस्टेंस मेजर करने में मोमेंट क्या हो जाता है? जीरो हो जाता है। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है?
क्यों जीरो हो जाता है जरा समझिएगा। ये मेरी बॉडी है, ये centre of mass है। अगर मैं इधर के पार्ट की लूं तो ये पूरे पार्ट की इस बॉडी को ऐसे झुका देंगे, ऐसे घुमाने की कोशिश करेंगे। ये कौन सा वाइज हुआ? क्लॉकवाइज मेरी तरफ से। और अगर मैं इधर करूं तो ये ऐसे झुकाएंगे, तो आधे आधे पार्टिकल इसको क्लॉकवाइज घुमाने की कोशिश करते हैं और आधे पार्टिकल इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाते हैं। तो आधा मोमेंट पॉजिटिव होता है और आधा मोमेंट निगेटिव होता है, तो टोटल मोमेंट जीरो होता है। ये प-, ये तो समझने वाली बात मैथमेटिकल है, लेकिन अगर मैं इस कैलकुलेशन से समझूं तो सिग्मा एम आर की वैल्यू जीरो आ रही है, जो कि हमने वहां इस्तेमाल किया था और हमने बताया था कि इसका हम आगे कंसेप्ट centre of mass में क्लियर करेंगे, ठीक है, नो डाउट। अब अगर ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम होता, ये एक्स वन वाई वन होता, एक्स टू वाई टू होता, तो जहां पर आपका आर है वो एक्स हो जाता, जहां आर वन है वहां एक्स वन हो जाता। तो एक नोट में नंबर टू लिखिए, in Cartesian coordinate system, in Cartesian coordinate system अगर आपको centre of mass निकालना है तो क्या करेंगे आप, जहां पर आर है उस सभी के centre of, sorry, x coordinate लिख दीजिएगा, एक बार वाई कोऑर्डिनेट कर दो और जरूरत पड़े तो एक बार जेड कोऑर्डिनेट कर दो थ्री डायमेंशन में। तो अगर मैं एक्स सी एम निकालूंगा, यानी कि centre of mass का एक्स कोऑर्डिनेट, तो जितने भी मासेज हैं सबके x coordinate, M one X one plus M two X two plus one plus M N X N upon direct हम सिग्मा एम लिख दे, लिख देते हैं, तो ये आएगा सिग्मा एम एक्स। अब आई नहीं लिख रहे हैं हम जानबूझ करके, सिग्मा एम, ये हो गया एक्स सी एम। एंड अगर वाई सी एम सिमिलरली करेंगे तो sigma M Y upon sigma M. अगर, अगर हमको जेड भी चाहिए, जेड सी एम, तो sigma M Z upon sigma M. तो इस प्रकार से कोऑर्डिनेट सिस्टम में हम बात कर सकते हैं, ठीक है। यानी जो एक्शन सभी पार्टिकल्स में होगा उसका कंबाइंड इफेक्ट कहां पर लागू होगा, centre of mass पे। बस ये कॉन्सेप्ट इसका है, नोट करिए।
The children behave often in a rural area.
Be the
बता दीजिएगा।
body
अब लिखिए motion of, हाँ, motion of centre of mass बोल दिया करिए जब लिख लिया करिए, और जो छूट जाया करे किसी का लिखने बता दिए कि, कि हमने अभी नहीं नोट किया। Motion of centre of mass, motion का मतलब मुझे centre of mass की वेलोसिटी चाहिए, मुझे centre of mass का एक्सेलरेशन चाहिए, ये सब कुछ चाहिए हमको, मोमेंटम भी चाहिए। देखो ध्यान से, हमने अभी कहा कि जो सभी पार्टिकल के साथ एक्शन हो रहा है उसका कंबाइंड एक्शन, अगर हम अपनी बॉडी को लेकर के चल रहे हैं, अपने पूरे शरीर के पार्ट्स को लेकर के चल रहे हैं, तो जो इफेक्ट हमारे पूरे शरीर के पार्ट में हो रहा है उसका कंबाइंड इफेक्ट हमारे centre of mass पे हो रहा है। देखो हम जानते हैं, we know that, अभी हम बता चुके हैं, डायरेक्ट लिखेंगे यहाँ पर, वी नो that suppose कोई एन पार्टिकल सिस्टम है तो हम जानते हैं R C M is equal to होता है M one R one plus M two R two plus so on plus M N R N upon, इसको सिग्मा एम लिख दें, कोई दिक्कत, बार बार M one plus M two क्यों करें लिख करके, और सिग्मा एम को लिख दें कैपिटल एम, तो बेहतर होगा वन अपान कैपिटल एम अलग कर दें, तो ये M one R one plus M two R two plus so on plus M N R N. ये मैंने क्या लिखा, position vector of centre of mass. जरा थोड़ा शांत रहो, मैं एक बार डिस्टर्ब हो रहा है, यहाँ पर आवाज़ आ रही है।
मम्मी यही आया
अच्छा आप, आप शांत हो जाओ, हम म्यूट करके बात कर रहे हैं इसीलिए। लोड कर लिया। अब वेलोसिटी निकालना चाहते हैं, velocity of centre of mass, velocity of centre of mass, तो हम लिखेंगे वी सी एम। वेलोसिटी कैसे निकलती है, आपने डिफरेंशिएशन पढ़ा होगा, मैथमेटिक्स वालों ने पढ़ा है ना डिफरेंशिएशन, बायो वालों के लिए मैं बता देता हूं। एक्चुअली velocity delta R upon delta T होता है, इसी डेल्टा को D R upon D T कहते हैं। डी का मतलब डेल्टा यहां लिखा है, डिफरेंशिएशन कहते हैं इसको, तो इसका मतलब मैं D R C M upon D T करता हूं।
मतलब d upon d t of R C M. तो आर सी एम में वन अपान एम बाहर कर दो और ये आएगा M one R one plus M two R two up to M N R N. अब डी बाई डी टी को अंदर ले जाओ तो वन अपान कैपिटल एम बाहर कर दो, तो जब इसको अंदर ले जाएँगे तो आएगा M one D R one by D T plus M two D R two by D T plus last में लिखेंगे M N D R N by D T. D R one by D T को क्या बोल सकते हैं हम, कुछ नाम बताएँगे आप? वेलोसिटी ऑफ फर्स्ट पार्टिकल, यानी कि one upon capital M is the whole mass of the body, इसको एम वन we one लिख सकते हैं plus M two V two लिख सकते हैं up to M N V N लिख सकते हैं। हमने बता रखा है motion of the centre of mass, यानी हमको centre of mass का पूरा जो मोशन जो जो हो सकता है, डिस्प्लेस, उसका पोजीशन वेक्टर, उसकी वेलोसिटी, उसका एक्सेलरेशन, उस पर फोर्स सब निकालना है। नोट करिए इसको, फिलहाल इक्वेशन वन डाल दो, वन डाल दो। और इससे एक चीज और देखें आप, इसको बाद में देखते हैं, वन पड़ा रहने दीजिए फिलहाल। नोट कर लिया इसको। अब देखिए, अगर मुझे centre of mass का एक्सेलरेशन चाहिए तो आपने क्या पढ़ा है, rate of change of velocity. तो हम बात करने जा रहे हैं acceleration of centre of mass, A C M. C M indicate for only centre of mass. तो इसका मतलब मैं क्या करूँगा, D V C M upon D T. ये जो डी मैं लिख रहा हूँ, डोंट कंफ्यूज, ये डेल्टा लिखा हुआ है, चेंज लिखा हुआ है, चेंज बहुत इस्तेमाल होता है तो हाँ डी लिखा जाता है, सो कंफ्यूज मत होइएगा। तो ये आ जाएगा वन अपान कैपिटल एम बाहर कर दो, उससे कोई मतलब नहीं है। तो डी बाय, हाँ डिफ्रेंसिएशन नहीं, बायो वालों ने डिफ्रेंसिएशन नहीं पढ़ा हुआ है। किसी दिन मैं मैथमेटिकल Physics पढ़ा दूँगा जिसमें डिफ्रेंसिएशन इंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, क्योंकि इंटर में इसकी बहुत ज़रूरत पड़ेगी आपको बार बार। एम वन वी वन और नीट वगैरह में बहुत आता है differentiation. M two V two plus M N V N, क्योंकि मैथमेटिक्स के लिए कहा जाता है it is the language of physics, mathematics physics की भाषा है। नहीं, मैं बायो वालों को वो, वो नहीं कर रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ केवल। ये एम वन हो गया D V one by D T plus M two D V two by D T plus so on plus M N D V N by D T. कुछ दिख रहा होगा आपको, इक्वेशन वन को भी मैं रब नहीं कर रहा हूं जानबूझ करके, कुछ हमें इसको कहना है इसलिए इक्वेशन वन लिखा हुआ है। ये वी सी एम था, हम इसको भी रब नहीं कर रहे हैं जानबूझ करके। देखो ये D V one by D T को हम कह सकते हैं acceleration experienced by the first particle, this is acceleration of second particle, that is of nth particle. तो one upon capital M, M one A one plus M two A two plus one plus M N A N. हमने साफ साफ देखो दिख रहा है आपको कि जो, जो आपका सेंटर, हर पार्टिकल एक्सपीरियंस कर रहा है उसका कंबाइंड इफेक्ट जो है वो experience by centre of mass हो रहा है। नोट करिए। अब जरा इसका इक्वेशन वन अभी हमें लिखे हुए इसको दिमाग में रखिएगा, अभी बाद में बात करेंगे। देखो अब इसको आगे बढ़ते हैं जरा। ये ए सी एम निकल रहा था, अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लाई कर दूं तो this is M cap, M बोले तो capital M, that is the whole mass of the body. M A C M is equal to M one A one plus M two A two plus one plus M N A N. इसको पहचानते हैं आप, force acting on the first particle, force acting on the second particle, force acting on the nth particle. तो इसको लिख सकते हैं F one plus F two up to so on plus F N. ये हो गया एम ए सी एम। जरा ये एफ वन कौन सा फोर्स है, अब ये पहचानिए आप, एफ वन कौन सा फोर्स है, पहले लिखिए फिर हम बात करते हैं। अर्णव साहब समझ में आ रहा है? Very good. अब जरा समझिएगा ये एफ वन कौन सा फोर्स है। देखिए दो प्रकार के फोर्सेस बॉडी में लगते हैं, एक इंटरनल फोर्स, एक एक्सटर्नल फोर्स। आपको याद होगा जब मैं Newton second law of motion की बात कर रहा था, इंपैक्ट ऑफ, अ, बॉडी को जब मैं टकरा रहा था इस प्रकार से, तो मैंने कहा था इंटरनल फोर्स आपस में बैलेंस हो जाते हैं, अगर हम गए और कहीं किसी से टकरा गए तो हम उससे टकराए, वो हमसे टकराया, दोनों एक दूसरे से सॉरी बोल लिए, बात बराबर हो गई, तो इंटरनल फोर्स एक दूसरे को बैलेंस कर देते हैं। अगर हम बात करें सिस्टम ऑफ द पार्टिकल की, तो पार्टिकल के अंदर मॉलिक्यूल हैं, बहुत सारे पार्टिकल्स हैं उस बॉडी की, पार्टिकल नहीं बॉडी की बात करें तो पार्टिकल के अंदर जो इंटरनल फोर्स लग रहे हैं वो सब एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं। ये वो फोर्स है जो हम अलग से बॉडी पे लगा रहे हैं बॉडी को मोशन कराने के लिए। तो this is actually external force. ये क्या यहाँ पर है? ये आपका एफ एक्सटर्नल है। तो एक्सटर्नल इंटरनल बात समझ में आ रही है? दो बॉडी इंपैक्ट कर रही हैं, दो बॉडी कोलाइड कर रही हैं, जा करके वो लड़ गई, वो हमारी इलास्टिक बॉडी थी, जो जब लड़ी उस समय क्या किया, पहली बॉडी ने दूसरी पे फोर्स लगाया, दूसरी ने पहली पे फोर्स लगाया, ये आपस में जो फोर्स का एक्सचेंज हुआ, ये कौन सा फोर्स है? ये इंटरनल फोर्स है। और इंटरनल फोर्स का नेट जो होता है वो कितना होता है? Zero. Net internal force zero होता है। लेकिन जब वो लड़ रही थी, जब जाके टकराने वाली थी, हमने मेज हिला दी थी उसको, या हमने ऐसे धक्का मार दिया था उसको, तो ये जो फोर्स हम लगा रहे हैं ये एक्सटर्नल है। तो जो ये सम ऑफ द फोर्स आ रहा है ये एक्सटर्नल फोर्स है। यानी कि कहने का मतलब ये हुआ जाकर के कि आप जब साइकिल चलाते हैं, आप पैडल मारते हैं, अगर चलाते हैं, जो लोग नहीं चलाते हो तो अच्छी बात है, कार चलते हो अलग की बात है। जब साइकिल चलाते हैं तो आप पैडल मारते हैं, तो आप साइकिल का कौन सा पार्ट एक्चुअली अपना फोर्स कहाँ पर लगाते हैं? आप centre of mass पे लगाते हैं। आप कहाँ फोर्स लगाते हैं? आप सेंटर ऑफ फोर्स मास पे लगाते हैं। देख लीजिए, हर पार्टिकल में फोर्स लग रहा है, इंटायरली टोटल जो फोर्स मिल रहा है वो किसको मिल रहा है? वो centre of mass को मिल रहा है। यानी हम कह सकते हैं कि centre of mass एक ऐसा सिस्टम होता है या एक, एक ऐसी जगह कॉन्सेंट्रेट होता है कि जैसे whole of the force acts on that particle. तो centre of mass के दो तरीके से डेफिनेशन दे सकते हैं। देखो अभी हम क्या कर रहे थे, ये पाँच लोगों को रोकने के लिए पाँच फोर्स लगा रहे थे, वन वन न्यूटन फोर्स की मैं बात कर रहा हूं, और बाद में हमने एक पॉइंट पे फाइव न्यूटन का फोर्स लगाया था और उस सिस्टम को रोक दिया था हमने। तो एक्चुअली हमने फोर्स कहाँ लगाया? Centre of mass पे। तो centre of mass की एक और डेफिनेशन ले सकते हैं, लिख लीजिएगा, the centre of mass, hence करके नीचे लिख दो, hence the centre of mass पहली डेफिनेशन हमने क्या बताई थी कि जहाँ whole of the mass is assumed to be concentrated, एक तो उसके टर्म में डेफिनेशन है। दूसरी डेफिनेशन क्या बता रहे हैं कि पूरी बॉडी पे फोर्स लगाइए जरूर आप, लेकिन आपका पूरा का पूरा जो फोर्स का रिजल्टेंट होगा वो कहाँ जाएगा, वो centre of mass पे जाएगा। तो लिखिएगा the centre of mass of a system of particles, the centre of mass of a system of particles moves as, moves as if the entire mass of the system, if the entire mass of the system, entire mass of the system were concentrated at it, मतलब ऐसा मूव करेगा जैसे कि पूरा का पूरा जो मास है वो उसी पॉइंट पे एक्ट कर रहा हो। Were concentrated at it and all the external forces were applied at it, and all the external forces were applied on it. और जो इंटरनल फोर्सेस होते हैं उनका मोशन से कोई लेना देना नहीं है, वो आपस में लड़ धड़ करके, आपस में टकरा करके एक दूसरे को बैलेंस कर लेते हैं। यानी मोशन के लिए इंटरनल फोर्स रिस्पॉन्सिबल नहीं होता। आप जानते हैं कि आपके मॉलिक्यूलर सिस्टम में बताया गया है कि आपके मॉलिक्यूल रैंडम मोशन करते हैं, बहुत भयंकर वेलोसिटी उनकी होती है, लेकिन उस मॉलिक्यूल के चलने से पार्टिकल नहीं चलता। क्यों? क्योंकि वो इंटरनल फोर्सेस हैं, वो एक दूसरे को बैलेंस करते हैं। नेट जो वेलोसिटी वहाँ जीरो होती है, नेट फोर्स जीरो होता है, वेलोसिटी न कहिए, वेलोसिटी भी जीरो होती है, नेट, नेट फोर्स वहाँ जीरो होता है। तो समझ में आ गई बात, लगभग लगभग कुछ समझ में आई बात, नहीं आई? अच्छा, एक और इसी चीज को दोबारा लिखते हैं। इक्वेशन 1 को उठाइए, लिखिए बाई इक्वेशन, एक नोट करके लीजिएगा, नोट, नोट करके लीजिएगा या हेडिंग डाल लीजिएगा, momentum of centre of mass, momentum of centre of mass, momentum of centre of mass. तो मोमेंटम के लिए हमको क्या चाहिए? मास और वेलोसिटी। तो अभी हम लिखेंगे by equation 1, we know that हमने अभी क्या निकाला है, V C M is equal to 1 upon total mass of the body M one V one plus M two V two plus one plus M N V N. मैं कैपिटल एम को इधर लेके जा रहा हूं, तो capital M V C M is equal to M one V one plus M two V two plus one plus M N V N.
अगर हम ध्यान से देखें इसको तो एम, ये कैपिटल एम है, sorry, capital M V C M, this is the momentum of first particle plus momentum of second particle plus momentum of nth particle, यानी this is the total momentum of the system is given by M V C M. यानी अब देखिए 50 पार्टिकल्स थे, छोड़िए 5 पार्टिकल्स थे, वो ये एग्जाम्पल याद रखिएगा, 5 पार्टिकल्स थे, दोनों नीचे की ओर गिर रहे थे, उनका अपना अपना मोमेंटम था, अपना अपना चूंकि मास था, अपनी अपनी वेलोसिटी थी, अपना अपना मोमेंटम था, तो हमने दिखा दिया टोटल मोमेंटम आपके centre of mass के मोमेंटम के बराबर है। अब देखिए नाउ अगर मैं इसको डिफरेंशिएट कर देता, dp by dt कर देता, तो ये आ जाएगा capital M into D by D T of V C M, तो इसको हम कहते हैं एम ए सी एम। फिर आप वहीं पहुंच गए जो अभी थोड़ी देर पहले जहां पहुंचे थे, अभी थोड़ी देर पहले जहां पहुंचे थे वहीं दोबारा पहुंच गए, नहीं पहुंच गए? एफ एक्सटर्नल, एफ एक्सटर्नल समझ में आ रही मैं एक्सटर्नल क्यों यूज कर रहा हूं बार बार? क्योंकि जो फोर्स है वो एक्चुअली में एक्सटर्नल फोर्स है, क्योंकि पूरे पार्टिकल सिस्टम जो जिसको कि आप बॉडी बोलते हैं उसका नेट इंटरनल फोर्स हमेशा जीरो होता है, ठीक है। तो ये हो गया प्रूफ कि dp by dt is equal to F external. अब जरा समझिएगा, अभी मैं कह रहा था कि न्यूटन्स लॉ या laws of motion single particle पे एक्ट करते हैं। ये एक पार्टिकल था उस पे एक्ट कर गया, उसके पास सिंगल पार्टिकल की वेलोसिटी भी हमने निकाल दी, सिंगल पार्टिकल का एक्सेलरेशन भी निकाल दिया, सिंगल पार्टिकल का मोमेंटम भी निकाल दिया, दूसरे का निकाल दिया, तीसरे का, एंथ का निकाल दिया, और बाद में देखिए पूरी बॉडी का भी निकाल दिया। कैसे निकाल दिया? With the help of centre of mass, क्योंकि हमने कहा जो एक्शन, जो एक्टिविटी पूरे पार्टिकल में हो रही है, तो same action is experience by centre of mass. हमारा centre of mass same action experience कर रहा है। ये चीज देखिए, ये जो कैपिटल पी है ये एक्चुअली किसका मोमेंटम, लीनियर मोमेंटम है, ये centre of mass का है, यानी centre of mass का भी मोमेंटम होता है। कैसे होता है? जो सभी पार्टिकल को होता है उनका combined momentum centre of mass का होता है। अब देखिए, अगर हम इफ एफ एक्सटर्नल जीरो कर देते हैं, then dp by dt is equal to zero, यानी कि p is constant. तो law of conservation of linear momentum जो कि लॉ ऑफ मोशन में सिंगल पार्टिकल के लागू हो रहा था, the same law is applicable on the centre of mass. Note करिए इसको।
कांस्टेंट, वो जरा कांस्टेंट कुछ छोटा सा लिख दिया, कांस्टेंट, पी इज कांस्टेंट। भाई किसी चीज का चेंज जीरो होने का मतलब क्या होता है, वो चीज कांस्टेंट है, टाइम के साथ पी नहीं चेंज हो रहा है। D P by D T मतलब rate of change of P with respect to time, इसमें P is not changing doesn't mean P zero, P is constant, उसका चेंज जीरो है। अब आपने छोटे क्लासेस में बहुत सारे पार्टिकल का centre of mass पढ़ा होगा कि वे centre of mass a uniform rod उसके मिड पॉइंट पे ऐड करता है, centre of mass किसी स्क्वायर लैमिना पे उसके सेंटर पे ऐड कर रहा है, centre of mass of, uh, triangular lamina का जो होता है वो सेंट्रॉइड पे एक्ट करता है जहां पर सेंटर्स कट करते हैं। Centre of mass एक, uh, सिलेंडर का मिड पॉइंट पे ऐड करता है, तो बता चुका हूँ। Centre of mass कोन का कहाँ ऐड करता है, उसके बेस से एच बाई फोर हाइट पे ऐड करता है। तो ये आप छोटे क्लास में थोड़ा पढ़े होंगे, तो कुछ centre of mass की लोकेशंस को याद कर लीजिएगा, ठीक है। तो ये centre of mass का फिनिश है, ठीक है। एक टॉपिक रोटेशनल मोशन में, अ, हमें कराना था। अच्छा एक मिनट, रोटेशनल मोशन में हमने मोमेंट ऑफ इनर्शिया कराई थी, है ना। मोमेंट ऑफ इनर्शिया की दो थ्योरम कराई थी, पैरेलल और परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। उसमें अगर आप एनसीईआरटी में खोलेंगे या एस एल अरोड़ा में खोलेंगे या और, और बुक में खोलेंगे तो बहुत सारी रेगुलर बॉडीज के मोमेंट ऑफ इनर्शिया दिए होंगे। Moment of inertia of a rod, moment of inertia of a disc, moment of inertia of a hollow cylinder. तो ये डेरिवेशन आपके सिलेबस में नहीं है, उनके फार्मूले सिलेबस में है, उन्हें याद कर लीजिए, याद ही करना पड़ेगा, कोई और चारा नहीं है, ठीक है। तो इसको याद कर लीजिएगा।